AK47 काम कैसे करती है, चलो जानते हैं। AK47 से आज तक 10 करोड़ से भी ज़्यादा लोग मारे गए हैं। AK47 को दुनिया की सबसे खतरनाक बंदूक माना गया है, क्योंकि ये एक मिनट में 600 से भी ज़्यादा गोलियाँ फायर कर सकती है 1400 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से। AK47 को चलाने के लिए सबसे पहले इस मैगजीन को गन के नीचे वाले पार्ट में लगाया जाता है, जिसमें होती है तीस से भी ज़्यादा गोलियाँ। हर गोली में आगे होती है बुलेट और पीछे होता है ये बारूद। और फिर इसके साइड में लगे चार्जिंग हैंडल को पीछे खींचा जाता है, फिर ये ऑटोमेटिकली आगे चला जाता है। और मैगजीन की गोली को गन के बैरल के अंदर लोड कर देता है। फिर आती है बारी ट्रिगर दबाने की। जब तक ट्रिगर को नहीं दबाया जाता, तब तक ये हैमर ट्रिगर के ऊपर वाली साइड में फंसा हुआ रहता है। और फिर जैसे ट्रिगर को दबाया जाता है, तब ये हैमर ट्रिगर में से निकल जाता है और जाके टकराता है इस फायरिंग पिन से। और फिर ये फायरिंग पिन आगे जाकर गोली के पीछे के प्राइमर से टकराती है। इससे इन दोनों के बीच में एक चिंगारी पैदा होती है, जिससे गोली के पीछे के बारूद के अंदर आग लग जाती है और बैरल के अंदर प्रेशर बढ़ना शुरू हो जाता है। और फिर ये गोली 2300 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से गन से बाहर निकलती है।